प्यार का खेल होता है पेचिदा कभी किसी को पल भर में जन्मों का साथ मिल जाता है तो कभी किसी को जन्मों का वादा करके भी मुश्किल से पल भर का साथ नसीब होता है ऐसे ही कुछ उल्जे हुए नाकाम रिष्टों की कहानी लेकर आया है टेली मसाला हमारी अधूरी कहानी शेफाली जरीवाला और हर्मीद सींग की कहानी कोई फेरी टेल से कम नहीं है फरसिख इतना है कि इस कहानी की हैपी एंडिंग नहीं हो सकी साल 2002 में काटा लगा गाने से इंडुस्ट्री में अपना मुकाम बना चुकी काटा लगा गाने के बाद साल 2004 में शेफाली ने गेस्ट अपपेरियंस दी सल्मान खान, अक्षे कुमार स्टारर मुझ से शादी करोगी इस फिल्म में शेफाली की मीद ब्रदर्स के हर्मीद के साथ मुलाकात हुई through a common friend मुलाकाते बढ़ती गई, दोस्ती गहरी होती गई और दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया साल 2005 में शेफाली हर्मीद की दुल्हनिया बन गई और दूम धाम से दोनों की शादी हो गई हर्मीज से शादी के पहले शिफाली ने डेट किया था टेलिविजन आक्टर सिधाट शुकला को इस बात को बिग बॉस 13 के घर में जाने से पहले शिफाली ने कंफर्म किया था उसने कहा जी हाँ मेराट सिधाट का स्पेशल रिलेशन्शिप था और हम दोनों की बीच सब न्यूचलिक हतम हो गया हम बहुत सालों से मिले नहीं है पता नहीं अब बिग बॉस के घर में हमारे बीच कैसा एक्वेजन होगा सिधात के साथ ब्रेक अप करने का रीजन तो कंपाटिबिलिटी इशिउस रहा उसके बाद शिफाली और हरमीत की शादी हो गई शादी के बाद शिफाली ने मीट ब्रदर्स के प्यार हमें किस मोड पे ले आया इस गाने में शिफाली ने फीचर किया और 2008 में डांस ड्रियालिटी शो बूगी वूगी में पाटिसिपेट किया शादी के चार साल बाद हरमीत और शिफाली की बीच इशिउस की खबरों ने जोर पकड़ा इंडेस्ट्री के मोस्ट ओफ दब ब्रेकप्स की तरह इनके ब्रेकप का किस्सा भी एक सीक्रेट ही रह गया आखिर किस वज़े से शिफाली और हरमीत के बीच आई दूरिया क्यों हरमीत से डिवोस लेने का फैसला लिया शिफाली ने इसकी असली वज़ा कोई नहीं जान सका हरमीत और शिफाली के इस रिष्टे में कड़वा हट आ गई कहा ये जा रहा था कि हरमीत शिफाली के साथ अब्यूजिव थे एक विबसाइट को दिये गए इंटर्व्यू में शिफाली ने कहा मैंने ये इतना बड़ा कदम इस ले लिया क्योंकि मुझे बहुत परिशान किया जा रहा था मुझे लिटरिली दिवार से पटका गया था कहते हैना जब दो लोगों को प्यार होता है तो वो बड़े से बड़े तुफान का सामना कर लेते हैं पर शायद ऐसा शिफाली और हरमीद के साथ नहीं हुआ उनके रिष्टे में दूरिया बढ़ती गई और शिफाली ने हरमीद से तलाक कंप्लेंट भी की थी डिएन नगर डिविजन के एसीपी दिलिप सूर्य वन्शी ने स्टेट्मेंट भी दिया था जड़िवाल और हरमीद का एक जॉइंट अकाउंट है शिफाली ने ये कंप्लेंट की है कि हरमीद ने उस शिफाली का तराक हो गया उनके इस अगली ब्रेकप के बारे में हरमीद ने कहा येस बट वो सब फेक प्रूव हो गया अब हम दोनों गुड टरम्स में है इन फैक कई बार एवेंट और पार्टीज में विलते है जब हरमीद से शिफाली के बिग बॉस 13 में एंट्री लेने पर पूछा गया तो सुन ये उनका जवाब मैं बिलकुल सप्राइज नहीं हूँ कि शिफाली बिग बॉस के घर में जा रही है मैं पहले से जानता था कि वो एक नएक दिन उस घर में जाएंगी उसकी परसनालिटी काफी इंट्रेस्टिंग है और शो के फॉर्माट के हिसा आप से वो फिट बैठती है जब उनसे ये पूछा गया कि क्या आपको डर नहीं लगता कि शिफाली आपके रिष्टे के बारे में कोई सीक्रेट्स रिवील करेगी तो he said not at all let her talk भाय जब हमने कुछ गलत किया ही नहीं तो टेंशन या डरने की कोई बात ही नहीं हरमीच से डिवोस के बाद शिफाली ने साल 2014 में शादी कर ली उनके लॉंक टाइम बॉइफरेंट पराग त्यागी से और अब ये दोनों अपनी परसनल लाइफ में बहुत खुश है So all is well, that ends well